So guys hello and welcome to the channel. और गाइज बेसिकली आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप Wipro ज्वाइन करेंगे, ठीक है, या ज्वाइन कर चुके हैं तो ज्वाइनिंग के बाद का प्रोसेस क्या है, एंड PRP अगर आपका एग्जाम हो चुका है Wipro के अंदर तो उसके बाद का क्या प्रोसेस है उसके बारे में बात करने वाला है, ठीक है। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले I would like to say guys कि अगर आप चैनल पर नए आए हो, फर्स्ट टाइम इस पर्टिकुलर वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, because Wipro से रिलेटेड कोई भी अगर आपका क्वेरी होता है तो उसके लिए मैं लाइव सेशन करते रहता हूँ, या अभी भी अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हो। I will I will be happy to reply you. अगर मेरे से कनेक्ट होना चाहते हो तो लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में है। And one more important thing guys, Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लेना, because कि वहाँ पे मैं हर चीज़ अपडेट करते रहता हूँ, आपके क्वेरी रिजॉल्व करते रहता हूँ। तो गाइस अब बात कर लेते हैं you know joining के बाद क्या होता है। तो बेसिकली आपका जो होप्स हो कि आपका ज्वाइनिंग हो गया होगा या ज्वाइन करने वाले होंगे। तो बेसिकली ज्वाइनिंग के बाद आपका फर्स्ट वीक के अंदर में इंडक्शन प्रोग्राम होता है, जो कि कंपनी के बारे में बताया जाता है, उसके सर्विसेज के बारे में बताया जाता है एंड पोर्टल के बारे में बताया जाता है कि कौन-कौन सा पोर्टल है एंड कौन सा पोर्टल का इस्तेमाल आप किस पर्टिकुलर चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, लाइक कि फिर आप अटेंडेंस कैसे लगा सकते हो, ये सारा चीज़ बताया जाता है। एंड you know आप कैसे इंटरनेट क्लेम कर सकते हो and, and each and everything आपको बताया जाता है कुछ। एंड now guys बात कर लेते हैं इंडक्शन। इंडक्शन होने के बाद, ठीक है, इंडक्शन होने के बाद आपका pjp exam होता है, ओके, एंड पीजेपी उसी के बाद नेक्स्ट वीक में ही आपका ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाता है। जो भी आपको स्ट्रीम मिला है उसी पर्टिकुलर स्ट्रीम पे आपको एक मेंटर असाइन किया जाता है। उस पर्टिकुलर मेंटर द्वारा लाइक मे बी ये डिपेंड करता है, लाइक अगर स्ट्रीम जावा है या सी I S है या मे बी अगर आपका पाइथन है, तो एक मेंटर द्वारा मे बी हंड्रेड प्लस स्टूडेंट होते हैं एक पर्टिकुलर बैच में, जिसको वो टीच करते हैं, पढ़ाते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, और ये फोर वीक का ट्रेनिंग होता है। उसी बीच में आपका pjp exam हो जाता है। सो गाइज मैंने बताया है पीजेपी वगैरह के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो आप देख लेना प्लेलिस्ट, मेरा जो चैनल का प्लेलिस्ट है Wipro से रिलेटेड, वो प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लेना, वहाँ पे सारे वीडियोज मिल जाएंगे, ठीक है। और now guys बात कर लेते हैं, ठीक है, अगर आपका लाइक pjp exam हो गया तो पीजेपी होने के बाद आपका जो चार वीक का जो ट्रेनिंग होता है ना, ट्रेनिंग के बाद आपका बेसिकली क्या होता है, PRP exam होता है। जैसे ही आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होता है फोर वीक का, उसके बाद आपका PRP exam होता है। एंड PRP exam जैसे ही कंप्लीट हो जाता है उसके बाद गाइज आपको रिलैक्स करना है, ओके। तो बेसिकली now बात कर लेते हैं जो कि मेरा सेकंड क्वेश्चन था कि PRP के बाद क्या होता है। तो guys I would like to say PRP के बाद एक और एग्जाम होता है और एक कंपिटेंसी पे डिपेंड करता है जिसको कोडिलिटी टेस्ट बोलते हैं। और ये कोडिलिटी प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे दो कोडिंग के क्वेश्चन होते हैं, वो आपको सॉल्व करने होते हैं और इसके लिए प्रोडक्ट नहीं लगे होते हैं, वो आप नॉर्मली वो आपका कोडिंग, आप कोडिंग कैसे लिखते हो, सिंटेक्स, वो सारा कुछ आप आ, कितना इफिशियंट कोड लिखते हो वो सारा कुछ टेस्ट किया जाता है, because कि उसको आप इंटरनेट से कॉपी भी कर सकते हैं, बट आपको उसको ऑप्टिमाइज करके लिखना होता है, ठीक है। तो ये कोडिलिटी का और एक competition competency to competency depend करता है। एंड अभी तक आपको नहीं पता है कंपिटेंसी क्या होता है तो just leave it, okay. And now guys बात कर लेते हैं आफ्टर PRP क्या होता है। तो बेसिकली PRP के बाद आपका प्रोजेक्ट एलोकेशन का काम होता है। इससे पहले आपका मे बी कुछ पर्टिकुलर प्रोजेक्ट आपको एलोकेट कर दिया गया होगा, बट रिमेंबर कि वो एज ए डेमो प्रोजेक्ट होता है, ठीक है। एंड let suppose कि सेम प्रोजेक्ट में आपको आगे भी काम मिलने वाला है, तो बट आपको PRP के बाद दो से तीन महीने, एटलीस्ट मैं बता रहा हूँ दो से तीन महीने तक आपको कोई काम नहीं दिया जाता है। तो I would suggest guys कि यार अगर कोई भी you know आप किसी पर्टिकुलर थिंग का प्रिपरेशन कर रहे हो तो ज्वाइनिंग के बाद या PRP exam आप क्लियर कर लिए हो तो I would suggest कि आप उस पर्टिकुलर थिंग में आप टाइम दो, क्योंकि अगला दो से तीन महीने तक आपको कोई प्रोजेक्ट पे काम नहीं करवाने वाले हैं वो लोग, जस्ट आपको अटेंडेंस लगाने हैं एंड आपको सैलरी आएगी, ठीक है। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर चीज़ का तैयारी कर रहे हो, प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आप ज़्यादा फोकस उस पर करें तो बेटर रहेगा। हाँ, और इसी बीच में आपको जो भी आपको प्रोजेक्ट मिलने वाला है ना, उससे रिलेटेड जो भी स्किल रिक्वायर्ड है, ठीक है, लाइक अगर बात कर लीजिए जिसको जावा मिला है तो जावा में मे बी अगर आपका project Spring Boot micro services का है या हाइबरनेट का है तो वो पर्टिकुलर कोर्स आपको दे देते हैं सीखने के लिए, जहाँ पे आप चीज़ें सीख सकते हो, ठीक है। वो ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं और उस कोर्सेज को इनरोल करने होते हैं, इनरोल करके आप उसमें you know learning कर रहे होते हैं, सीख रहे होते हैं। उसके बाद basically after you know two and three months later, maybe it can be a like six month also, ऐसा मैंने बहुत सारे लोगों को भी देखा है, ठीक है। तो एटलीस्ट मिनिमम टू से थ्री मंथ तक आपको फ्री आप रहते हो, बस आपको कुछ कोर्सेज करने होते हैं, ठीक है। एंड then after आपका प्रोजेक्ट पे काम मिलता है। तो इस बीच में आप बहुत सारा अपना जो टाइम है, जो दो से तीन महीने का टाइम है, आप किसी पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को सीखने में टाइम दे सकते हैं and that will be very fruitful guys. तो होप सो गाइज ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हेल्पफुल साबित रहा होगा, because कि इस वीडियो में मैंने अपना सारा एक्सपीरियंस शेयर कर दिया कि you know मेरे साथ क्या हुआ। इवन यही पैटर्न है, यही तरीका है और यही होता है इवन कि not only Wipro, in other companies में भी यही होते हैं, क्योंकि और इस पर्टिकुलर टाइम को हनी कॉरपोरेट सेक्टर में हनीमून पीरियड नाम से जानते हैं, ठीक है। जो PRP के बाद जो से जो आपको दो से तीन महीने का जो गैप मिलता है ना, इसमें कुछ आपको नहीं करवाया जाता है, ये सारे फ्रेशर को ऐसे ही रखा जाता है, तो इसी को हनीमून पीरियड बोलते हैं। तो होप सो गाइज ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो आपके लिए एंड इस पर्टिकुलर टाइम को आप अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे अपने। एंड गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, ठीक है, एंड चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं किए हो अभी तक, ठीक है। एंड यार तब तक के लिए बस यही मेरे तरफ से है कि stay safe and bye bye. तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.